एपिसोड सेवन के एंड में हमने देखा था कि कुरोनो और किसीमोटो किसीमोटो के ओरिजिनल वर्जन को देखकर बहुत ज्यादा शॉक हो जाते हैं। इसलिए कुरोनो सोचने लगता है कि अपने ओरिजिनल वर्जन को देखकर किसीमोटो को शॉक होना चाहिए था, पर वो तो मुस्कुरा रही है। तभी वो किसीमोटो से पूछता है, हे अब तुम क्या करोगी, तुम्हारा ओरिजिनल वर्जन तो सच में है। किसीमोटो बोलती है, पता नहीं क्यों मुझे बहुत ज्यादा रिलीफ फील हो रहा है, मुझे मेरे पिछली लाइफ में वही सब करना पड़ता था जो भी मेरी मॉम कहती थी। वो मुझे हर समय अच्छे ग्रेड लाने के लिए प्रेशराइज करती थी, इसी वजह से तो मैंने वो कदम उठाया था। पर अब मैं अपने लाइफ को अपने तरह से जी सकती हूँ और वो कर सकती हूँ जो भी मेरा मन करे, और वैसे भी मुझे किसी से प्यार हो गया है, इसीलिए अब से मैं अपनी लाइफ उसके लिए जीऊंगी। और किसीमोटो को ये बोलता हुआ सुनकर कुरोनो ये सोचने लगता है कि किसीमोटो उसकी बात कर रही है, पर तभी किसीमोटो चिल्लाकर बोलती है, मुझे काटो से प्यार है। ये सुनकर कुरोनो बहुत ज्यादा निराश हो जाता है। तभी किसीमोटो बोलती है, हे कुरोनो, क्या तुम्हारे पास काटो के घर का एड्रेस है? कुरोनो बोलता है नहीं। किसीमोटो बोलती है, कोई बात नहीं, मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि हम दोनों जल्दी दोबारा मिलेंगे। और वहीं दूसरी ओर काटो बार बार ओनिजुका के बारे में सोच रहा होता है। तभी उसका भाई बोलता है, बड़े भाई तुम मुझे मम्मी पापा की तरह कभी छोड़कर मत जाना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ, सिर्फ मैं और तुम। ये सुनकर काटो सोचने लगता है कि उसे रहने के लिए खुद की एक जगह ढूंढनी होगी, नहीं तो उसकी आंट उसके भाई को ऐसे ही टॉर्चर करती रहेंगी। और वहीं दूसरी ओर कुरोनो सैड होकर लेटा होता है। तभी किसीमोटो अंगड़ाई लेती है, जिसकी वजह से उसके मेलन्स टाइट हो जाते हैं। और ये देखकर कुरोनो दोबारा से हार्ड हो जाता है और बोलता है, अगर तुम्हारा शोल्डर पेन कर रहा है तो मैं तुम्हें मसाज दे सकता हूँ। वहीं दूसरी ओर हमें वही बाइकर का गैंग दिखाया जाता है, जिनसे लड़ने दूसरे बाइकरों का गैंग आ जाता है और वहाँ गैंग वॉर शुरू हो जाता है। और इसके साथ हमें एक ग्रैंड माँ और उनका पोता कार से ड्राइव करते हुए दिखाए जाते हैं। और एक और फ्रेम में हमें एक लड़का अपनी गर्लफ्रेंड के साथ बाइक राइड करते हुए दिखाया जाता है। और इन सब के साइड बाय साइड हमें निशी दिखाया जाता है, जो बोलता है आखिर में समय आ गया। और ये सेंसेशन काटो को भी फील होता है। और जब कुरोनो मसाज करने के बहाने किसीमोटो के मेलन्स जबरदस्ती दबा रहा होता है तो उन दोनों को भी ये सेंसेशन फील होता है। और इस सेंसेशन के फील होने के बाद वो दोनों इसी ऑकवर्ड पोजीशन में रूम में टेलीपोर्ट होने लगते हैं। और वहाँ रूम में काटो को देखकर किसीमोटो कुरोनो को धक्का देकर उसके पास चली जाती है। और ये सब देखकर कुरोनो मन में बोलता है, लगता है काटो किसीमोटो को मुझसे छीन लेगा। तभी हमें बाइकर का गैंग वॉर दिखाया जाता है और उस गैंग वॉर में वो बाइकर और उसके तीनों दोस्त मर जाते हैं। और वहीं हाईवे पर भी उस बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड और दादी पोते को एक फास्ट ट्रक उड़ा देती है, जिसकी वजह से वो दादी पोता और वो लड़का मर जाते हैं। और वहीं वो बाइकर अपनी बची हुई सांसों में बोलता है, अब मेरे वाइफ और बच्चे का ख्याल कौन रखेगा, मेरी वाइफ तो ब्रेस्ट फीडिंग भी नहीं कर सकती है। ये सोचते सोचते वो मर जाता है। और मरने के बाद वो अपने बाकी गैंग मेंबर के साथ रूम में टेलीपोर्ट होता है। और उनके रूम में टेलीपोर्ट होते ही वो हैंडसम लड़का और दादी पोता भी रूम में टेलीपोर्ट हो जाते हैं। और रूम में आने के बाद वो सभी बिल्कुल वैसा ही बिहेव कर रहे थे जैसा काटो और कुरोनो अपने टाइम में कर रहे थे। तभी एक बाइकर बोलता है, कोई हमें बताएगा यहाँ क्या हो रहा है? कुरोनो मन में बोलता है, क्या मुझे इन सबको सब बताना चाहिए, पर अगर मैं इन्हें बताऊं भी तो भी ये मुझ पे विश्वास नहीं करेंगे। तभी एक बाइकर बोलता है, तुम सब मुझे गुस्सा दिला रहे हो, कुछ तो बताओ यहाँ चल क्या रहा है। काटो बोलता है, अच्छा ठीक है, मुझे जितना पता है मैं आप सबको बताता हूँ, पर आप सबको मेरी बात पे विश्वास करना होगा। जिसके बाद काटो उन सभी को वो सारी चीजें बताता है जो भी उसने पहले एक्सपीरियंस किया था।
और उसकी बातें सुनकर वो हैंडसम लड़का बोलता है, ये सब एक गेम की तरह है। काटो बोलता है, ना तो ये कोई गेम है ना कोई शो, इसमें हमें सच में असली एलियन को मारना है, इसमें तुम्हारी जान भी जा सकती है। और ये सुनकर सभी बाइकर जोर जोर से हंसने लगते हैं और बोलते हैं, ये लड़का पता नहीं क्या बकवास किए जा रहा है। काटो बोलता है, तुमसे पहले जो लोग यहाँ आए थे उन्हें भी ये सब मजाक लग रहा था और अब वो सब मर चुके हैं। बाइकर बोलता है, इस लड़के को लगता है ये जो भी बकवास करेगा हम उस पर विश्वास कर लेंगे। पर तभी gantz में लिखकर आने लगता है, तुम सबकी पिछली लाइफ खत्म हो गई है और तुम्हारी नई लाइफ के साथ क्या होगा वो मैं डिसाइड करूंगा। ये रही उस एलियन की फोटो जिसे तुम्हें मारना है। और ये सब देखकर वो बाइकर बोलते हैं, ये सब तो सच में एक गेम की तरह लग रहा है, क्या हम सच में किसी शो में हैं? तभी gantz दोनों तरफ से खुलता है और उसे अचानक से खुलता हुआ देखकर सभी बाइकर डर जाते हैं। पर थोड़ी देर बाद वो gantz में से सारे गन को उठाकर बोलते हैं, यार ये सभी गन्स तो बहुत कूल हैं और ये रियल भी लग रही हैं। तभी काटो किशिमोटो को ले जाकर उसका सूट देता है और बोलता है, तुम सबको मेरी बात पे विश्वास करना है या नहीं वो तुम्हारी मर्जी है, पर मैं तुम सबसे बता दूं कि तुम्हारा जीना मरना इस सूट पे डिपेंड करेगा, इसीलिए प्लीज इस सूट को पहन लो। तभी नीसी बोलता है, तुम क्यों गेम का मजा बर्बाद करने में लगे हुए हो? काटो बोलता है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हम सब यहाँ से जिंदा बचकर वापस जाएं। पर तभी कुरोनो देखता है कि उसके सूटकेस में सूट नहीं होता है और ये देखकर उसे रियलाइज होता है कि वो तो अपना सूट अपने साथ घर ले गया था और अब उसका सूट घर ही में रह गया है। और ये रियलाइज करने के बाद काटो बहुत ज्यादा डर जाता है और मन में बोलता है, अब मैं क्या करूंगा, वो एलियन तो मुझे मार डालेगा। तभी काटो बोलता है, आप सब प्लीज अपना सूट पहन लीजिए। एक बाइकर बोलता है, हे तुम्हें क्या लगता है मैं इस घटिया चीज को पहनूंगा? काटो बोलता है, तुम समझ क्यों नहीं रहे हो, तुम्हारा जीना मरना इस पे डिसाइड होगा। तभी उन बाइकर का लीडर आकर बोलता है, हे ये मेरे आदमी है, इसीलिए इन्हें ऑर्डर देना बंद करो, नहीं तो उस एलियन की छोड़ो, मैं सबसे पहले तुम्हें मारूंगा। उसका गैंग मेंबर बोलता है, हाँ तेत्सु इसे सबक सिखाओ। तभी काटो बोलता है, मैं ऑर्डर नहीं दे रहा हूँ, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अपने आदमियों से बोलो ये सूट पहन ले। ये सुनकर तेत्सु अपने गैंग मेंबर से बोलता है, हे वो लड़का इतना बोल रहा है तो हमें शायद सूट पहन लेना चाहिए, वैसे भी उसे हमसे झूठ बोलकर क्या ही मिल जाएगा, पर फिर भी ये तुम सबका फैसला है कि तुम इस सूट को पहनना चाहते हो या नहीं, पर मैं तो इस सूट को पहनने जा रहा हूँ। और वहीं दूसरी ओर किशिमोटो भी साइड में जाकर सूट पहनने लगती है और उसे देखकर सभी बाइकर छिपकर उसे चेंज करता हुआ देखने लगते हैं, और क्योंकि उन लोग से कंट्रोल नहीं होता है इसीलिए वो लोग उसे छेड़ने चले जाते हैं। और वो लोग कुछ कर पाते उससे पहले ही उनका लीडर आकर बोलता है, ए तुम्हें ये नहीं करना चाहिए। उसका दोस्त बोलता है, भला हमें ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए, तुम्हारे पास तो तुम्हारी बीवी है तुम्हारी जरूरतें पूरा करने के लिए, हमारे पास कोई नहीं है। तेत्सु बोलता है, इसका मतलब ये तो नहीं तुम किसी भी लड़की के साथ गलत काम करो। और उन सब की बात सुनकर काटो और कुरोनो भी वहाँ आ जाते हैं और कुरोनो किशिमोटो को ऐसे देखकर बोलता है, पता नहीं कैसे किशिमोटो हमेशा ऐसे सिचुएशन में फंस जाती है। तभी तेत्सु का दोस्त बोलता है, ए तेत्सु अभी अपना लीडर वाला एक्ट बंद करो, अब हम में से कोई भी तुम्हारी बात नहीं सुनेगा। ये बोलकर तेत्सु का दोस्त वहाँ से चला जाता है। और वहीं दूसरी ओर कमरे में वो हैंडसम लड़का, दादी और उनका पोता सूट पहन लेते हैं और वहीं पीछे हमें एक मिस्टीरियस लड़की दिखाई जाती है जो सूट पहनी होती है और वो लड़की शायद इन सब के साथ मरने के बाद रूम में टेलीपोर्ट हुई थी, पर वो तब से छुपी हुई थी। पर तभी सबको सूट पहनता हुआ देखकर कुरोनो मन में बोलता है, सब अपना सूट पहन रहे हैं पर मैं क्या करूं। तभी नीसी उसे देखकर बोलता है, सच में तुम अपना सूट घर पर भूल आए, चलो हमें ये तो पता चल गया एक इंसान जरूर मरेगा। और ये सुनकर काटो बोलता है, कुरोनो क्या ये सच है?
कुरोनो बोलता है हाँ ये सच है, मैं अपना सूट घर पर भूल आया। ये बोलकर वो मन में बोलता है जल्दी हम सब बाहर टेलीपोर्ट होने लगेंगे, मुझे इन बाइकर में से किसी एक का सूट चुरा लेना चाहिए। ये सोचकर वो चुपके से एक बाइकर का सूट चुराने लगता है, पर वो बाइकर उसे ऐसा करता हुआ देख लेता है और इसलिए वो आकर कुरोनो को मारता है और बोलता है हे तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरा सूट चुराने की। कुरोनो बोलता है पर तुम तो वैसे भी इसे पहनने नहीं वाले हो। वो बाइकर बोलता है इसका ये तो मतलब नहीं ना मैं तुम्हें दे दूं। नीसी बोलता है हे कुरोनो तुम्हारी ये सारी कोशिशें बेकार हैं, क्योंकि सभी सूट स्पेशली उनके ओनर के लिए बने होते हैं, वो दूसरों की बॉडी में काम नहीं करेंगे। ये सुनकर कुरोनो मन में बोलता है अगर ऐसा है तो वो एलियन पक्का मुझे मार डालेगा। और यहीं पर ये एपिसोड खत्म होता है। मैं आशा करता हूँ आपको मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ, ये एनिमे सच में बहुत ज्यादा अच्छी है, इसीलिए नेटफ्लिक्स पर जाकर इसे एक बार जरूर देख लीजिएगा।